मैंने जब उसे पहले पहल देखा तो यूं ही सा लगा। फिर।
अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आपने डेमो देख लिया है। इस तरह की वीडियोस Tiktok के ऊपर बहुत ज़्यादा वायरल होती हैं।
अच्छा।
यकीनन आपने भी इस तरह की वीडियोस देखी होंगी।
हाँ बिल्कुल।
और ये ज़रूरी नहीं है कि आप सिर्फ editing करें, आप Instagram से लेकर पिंटरेस्ट से लेकर कहीं से भी लेकर editing नहीं बल्कि अपनी वीडियो एक उसको क्रिएट करें, अच्छी वॉइस रिकॉर्डिंग करके एक poetry वाली वीडियो बनाकर उसको भी इस तरह एडिट कर सकते हैं।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
और ये बहुत ही लुक वाइज लगती है। इस तरह की वीडियो एडिट करके अपलोड करें, उम्मीद करता हूँ आपकी जल्दी वीडियो वायरल हो जाएगी। इस तरह की वीडियो थोड़ी लुक वाइज होती है, देखने वाले को अच्छी लगती है तो वो इस तरह की वीडियो देखना पसंद करता है। आज की वीडियो के अंदर मैं आपको यही तरीका सिखाऊंगा, मुकम्मल तरीका सिखाऊंगा। इसके लिए editing ऐप चाहिए होगा। आप अगर कैपकट में करते हैं तो गुड, अगर आप इसके अलावा किसी भी ऐप में करते हैं तो कोई मसला नहीं है, आप काइनमास्टर में करें, inshot में करें, जहां भी करें तरीकाकार ये होगा। तो let's go, चलते हैं वीडियो की तरफ।
चल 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 चल।
सबसे पहले आपके पास एक वीडियो होनी चाहिए जिसके ऊपर आपने ये सारा काम करना है। तो यहाँ पे मैं अपना inshot ऐप को ओपन करता हूँ। मैं चूंकि inshot में editing करता हूँ तो यहाँ inshot ऐप को ओपन करके आप जिस भी ऐप के अंदर editing करते हैं वहाँ से एक वीडियो को ले लेना है। तो हम यहाँ पे एक सिंपल इस वीडियो को ले लेते हैं। सबसे पहला स्टेप ये होता है कि आपने इसकी थोड़ी बहुत सेटिंग करनी है या एडजस्टमेंट करनी है। तो यहाँ फिल्टर के ऊपर क्लिक करेंगे, इसकी थोड़ी बहुत हम एडजस्टमेंट करेंगे। इसकी जो लाइटिंग है उसको थोड़ा कम कर देंगे, कॉन्ट्रास्ट को थोड़ा सा तेज़ कर देंगे। उसके बाद हम नेक्स्ट आ जाएंगे, ये एच एस एल जो डिफरेंट कलर है, आप ये देखें पीछे इसके येलो कलर है तो उसको थोड़ा सा तेज़ कर देंगे और वाइट कलर या ब्लू कलर या ब्लैक कलर उसको थोड़ी बहुत चेंजिंग कर लेंगे। नेक्स्ट हम आ जाएंगे इसके ऊपर, तो यहाँ इसको थोड़ा फिल फिल कर देंगे। ये होता है कि थोड़ा वीडियो अच्छी लगती है। अगर आप इसके ऊपर कोई फिल्टर अप्लाई करना चाहते हैं तो आपकी मर्ज़ी है। अच्छा, नेक्स्ट हम ये शुरू के अंदर कैनवा है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे, इसको थोड़ा सा जूम कर लेंगे। ये देखिए वीडियो के बैक के ऊपर आपको नजर आ रहा होगा कि बहुत ज़्यादा ओवर है, जो बोलने वाला पर्सन है वो बिल्कुल क्लोज आ रहा है। तो आपने उसको थोड़ा सा इस तरह एडजस्ट करके फुल स्क्रीन कर लेना है ताकि जो वेस्ट है बैकग्राउंड के ऊपर वो कट हो जाए। तो इस तरह से आपने उसको वीडियो को पहले बना लेना है। अब हम चलते हैं कि हमने वो black label कहाँ से लेना है और कैसे लगाना है। आप क्रोम से भी ले सकते हैं, गूगल से भी ले सकते हैं, लेकिन मैं ज़्यादातर फ़ोटोज़ पिंटरेस्ट से लेता हूँ तो मुझे यहाँ से लेना अच्छा लगता है और आपको फ्री पिक वेबसाइट से भी मिल जाएगा। यहाँ पे आके आपने सर्च करना है ब्लैक brush stroke. यहाँ पे आपको मुख्तलिफ़ किस्म के brush stroke मिल जाएंगे। ये देखें जैसे ये सारे यहाँ पे पड़े हुए हैं। तो मैं आपके सामने एक यहाँ से डाउनलोड करूंगा और उसके बाद उसको अप्लाई करूंगा। थ्री डॉट के क्लिक करेंगे, इसको यहाँ से डाउनलोड कर लेंगे और यहाँ जो वीडियो हम एडिट कर रहे थे उसके ऊपर इसको पिप करेंगे। पिप पे क्लिक करेंगे, ऐड पिप करेंगे और ये वाली फ़ोटो को जो हमने वहाँ से डाउनलोड की थी इसको यहाँ पे अप्लाई कर देंगे। अप्लाई करने के बाद इसको थोड़ा सा हम जूम करके बड़ा कर लेंगे या वीडियो के मुताबिक आपको जैसे चाहिए आप वैसे कर लेंगे। अब आप देख रहे होंगे इसके बैकग्राउंड के ऊपर आपको वाइट वाइट सा नज़र आ रहा है। तो इस वाइट को आपने कैसे ख़त्म करना है, थोड़ा सा आप इस तरफ आएंगे लेफ्ट साइड पे तो यहाँ आपको ब्लेंड का ऑप्शन नज़र आएगा। यहाँ पे आप आने के बाद अगर पीछे ब्लैक हो और फ्रंट पे वाइट हो तो आपने यहाँ से इसको ओवरले कर देना है। अगर फ्रंट पे ब्लैक हो और पीछे वाइट हो तो आपने इसको लाइटन कर देना है। तो हम यहाँ पे इसको ओवरले नहीं करेंगे बल्कि यहाँ पे इसको मल्टीप्लाई कर देंगे। जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ये देखिए इसका जो बैकग्राउंड के ऊपर वाइट वाइट सा था वो यहाँ से रिमूव हो चुका है। तो हम इसको थोड़ा सा और जूम करेंगे और इसको यहाँ पे अच्छे तरीके से एडजस्ट कर लेंगे। तो ये देखिए ये यहाँ पे एडजस्ट हो चुका है। अच्छा, नेक्स्ट हम क्या करेंगे, इसके ऊपर हमने राइटिंग करनी है। राइटिंग जैसे जैसे ये बोल रही है तो हम वैसे कर लेंगे। तो सुन लेते हैं ये क्या कह रही है। तो मैं सिर्फ यहाँ पे आपको एक दो जुमले लिख के दिखाऊंगा, आपने नेक्स्ट उसको डुप्लीकेट करते जाना है, वैसा ही फॉन्ट तब्दील होता जाएगा। तो इसने लफ्ज़ बोला है कभी, तो सिंपल हम इतना सा लिख लेते हैं। यहाँ पे मैं आपको एग्जाम्पल के लिए एक छोटी सी वीडियो बनाकर दिखा रहा हूँ। तो ये आपको नज़र आ रहा होगा कि इस तरह अजीब किस्म का आ रहा है। तो आपने अगेन एडिट के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे सबसे पहले हमने अपने इसको कलर देने हैं। पहले आप फॉन्ट सेलेक्ट कर लें। जमील नूरी नस्तालीक सबसे फेमस है। अगर आप इसके अलावा कोई फॉन्ट देना चाहते हैं आपकी मर्जी। InShot ऐप के अंदर अलमजरा ऑलरेडी मौजूद होता है, अगर आप ये लिखना चाहते हैं आपकी मर्जी, नहीं तो जमील नूरी नस्तालीक गूगल पर जाकर इस फॉन्ट को APK के अंदर आप डाउनलोड कर लेंगे। अच्छा, अभी हम इसको यहाँ पे क्लिक कर देंगे। कलर आप जो भी रखना चाहें, अगर आप बना बनाया कलर लेना चाहते हैं तो आपकी मर्जी। ये देखें यहाँ पे बने बनाए कलर भी मौजूद हैं, लेकिन सबसे बेस्ट है कि आप यहाँ वाइट को सिलेक्ट करें और उसको थोड़ा सा छोटा कर लें। तो हम इसको यहाँ पे छोटा कर लेंगे। उसके बाद बॉर्डर हम इसका हल्का सेलेक्ट कर लेंगे रेड कलर में, या कोई भी नहीं करना चाहते तो आपकी मर्जी। उसके बाद लेबल पे क्लिक करेंगे, लेबल की हमें ज़रूरत नहीं है, हमने ऑलरेडी वो लगा दी है। ओपासिटी पे क्लिक करेंगे तो बिल्कुल ठीक है, हमारी ओके आ रही है, इसको छेड़खानी से हम नहीं करेंगे। उसके बाद हम आ जाएंगे स्लाइड के अंदर। मतलब यह है कि आपका ये जो टेक्स्ट है ये किस तरह इसके ऊपर अप्लाई हो। तो यहाँ डिफरेंट किस्म के दिए हुए हैं, ये देखें आप जिसके ऊपर भी क्लिक करेंगे तो वो अप्लाई हो जाएगा। ये देखें, तो इस तरह आपने इसको अप्लाई कर लेना है। तो मैं सिर्फ यहाँ पे एक ही लिखूंगा, उसके बाद उसको डुप्लीकेट करता जाऊंगा। जहां वो खामोश हो रही आपने वहां रख के इसको सेपरेट करना है, सेपरेट करने के बाद डिलीट कर देना है। अच्छा, इसी तरह का नेक्स्ट एक जुमला आप दोबारा लिखना चाहते हैं तो अब आपने दोबारा वही सेटिंग अप्लाई करना नहीं शुरू हो जाना, आपने बस इसी को डुप्लीकेट करना है। बहुत सारे एडिटर क्या करते हैं, दोबारा वही लिखते हैं, इतनी मेहनत करते हैं, तो इसका नुकसान ये होता है कि पहले वाला फॉन्ट कोई और होता है, पहले वाले की एडजस्टमेंट कोई और होती है, दूसरे की और, तीसरे की और, सारी editing उनकी डिफरेंट नज़र आती है, एक ही चीज़ नज़र नहीं आती। तो आपने यहाँ पे इसी को डुप्लीकेट करते जाना है, वही एडजस्टमेंट ऑटोमेटिकली सारों के ऊपर अप्लाई होती रहेगी।
तो ये देखें जैसे हमने पहला लिखा था वैसा भी खुद ही खुद ही दूसरा वैसे लिखा गया है। ये देखें, तो इस तरह आपने इसको यहाँ से लिख के ओके कर देना है। उसके बाद कोई फिल्टर अप्लाई करना चाहें तो कर सकते हैं। यहाँ पे इफेक्ट मौजूद है, इफेक्ट अप्लाई करना चाहें तो इफेक्ट भी कर सकते हैं। कोई भी इफेक्ट जो आपको अच्छा लगता है यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं
कभी वो तुम्हें हँसता देख जान।
इस तरह। तो इस तरह से आप वीडियो को अपनी अच्छे तरीके से बना सकते हैं। तो किस तरह ये लुक वाइज लग रही है। अच्छा, इसके अलावा मज़ीद अगर आप बेहतर बनाना चाहते हैं तो उसके लिए फिर अलाइट मोशन ऐप इस्तेमाल होता है। उसके ऊपर इस वीडियो को दोबारा जाके एडिट करेंगे तो इसके अंदर डिफरेंट किस्म के फिल्टर अप्लाई हो जाएंगे, ब्राउन इफेक्ट्स जो इसके अलावा Tiktok के ऊपर इस्तेमाल हो रहे हैं, वायरल वीडियो हो रही है। वो ये वाली वीडियो थी मैंने बनाई हुई है, आप जाकर देख लें कि दोबारा अलाइट मोशन के ऊपर इसको अप्लाई करके कैसे अपनी वीडियो को चार चांद लगाने हैं। उम्मीद करता हूँ आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। मज़ीद ऐसी वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लेना। आज की वीडियो के लिए इतना ही। अपने और अपने चैनल ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।